नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम हेमंत आज नई दिल्ली में राज्य की औद्योगिक नीति करेंगे पेश। झारखंड सीएम हेमंत सोरेन शुक्रवार को नई दिल्ली में राज्य की औद्योगिक नीति पेश करेंगे। इस औद्योगिक नीति के सहारे राज्य में एक लाख करोड़ रुपए निवेश करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बता दें, राज्य सरकार की नई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग के बड़े केंद्र के रूप में स्थापित करने की बात है। बता दें कि 27 और 28 अगस्त को नई दिल्ली के होटल ताज मान सिंह में झारखंड सरकार की ओर से इमर्जिंग झारखंड का आयोजन हो रहा है। इसके तहत राज्य में निवेशकों को आकर्षित करने के लिए सीएम हेमंत सोरेन आमंत्रित करेंगे। झारखंड के अस्पतालों में मेडिकल छात्रों की होगी तैनाती। झारखंड में कोरोना से निपटने तथा लोगों को सहज स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने को स्थायी नियुक्ति होने तक मेडिकल एवं नर्सिंग के तेईस सौ इकतीस विद्यार्थी की तैनाती सरकारी अस्पतालों में होगी। बता दें, केंद्र ने अंतिम वर्ष के छात्र छात्राओं से चिकित्सा सेवा लेने की मंजूरी पहले ही प्रदान कर दी थी। अब केंद्र ने अस्पतालों में तैनात होने वाले छात्र छात्राओं को मानदेय देने के राज्य सरकार के प्रस्ताव पर भी अपनी स्वीकृति दे दी है। इसे लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय का पत्र राज्य के स्वास्थ्य विभाग को मिल गया है। झारखंड में इकहत्तर हजार शिक्षक भर्ती, शिक्षा मंत्री के पास प्रस्ताव पारित। प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में लगभग इकहत्तर हजार पद सृजित करने की तैयारी है। बता दें, राज्य गठन के बाद पहली बार शिक्षकों का पद सृजित किया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इस संबंध में प्रस्ताव विभागीय मंत्री जगरनाथ महतो को भेजा गया है। विद्यालयों में पद सृजन शिक्षा का अधिकार अधिनियम व छात्र शिक्षक अनुपात को आधार बनाकर करने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। बता दें, बीस वर्षों में राज्य स्कूल व विद्यार्थी की संख्या दोगुनी हो गई है, पर शिक्षकों का पद सृजित नहीं हुआ, जिससे बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है। झारखंड में ऑनलाइन पढ़ाई में तेरह प्रतिशत बच्चे को ही समझ में आती है पढ़ाई। कोरोना वायरस संक्रमण के कारण मार्च 2020 से स्कूल बंद हैं। हालांकि पिछले दिनों नौवीं से ऊपर क्लास के विद्यार्थियों के लिए स्कूल खुल गया है, लेकिन उससे नीचे क्लास की पढ़ाई अभी भी स्कूलों में नहीं हो रही है। स्कूल बंद होने के कारण सरकारी और निजी स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाई की व्यवस्था शुरू हुई है। झारखंड में ऑनलाइन शिक्षा की क्या स्थिति है, इसको लेकर भारत ज्ञान विज्ञान समिति ने सर्वे किया है। बता दें, यह एक पंजीकृत समिति है। यह राष्ट्रीय साक्षरता मिशन अधिकरण के द्वारा प्रायोजित समिति है। इस सर्वे में यह बात सामने आई है कि बारह पॉइंट आठ फीसदी बच्चों को ही ऑनलाइन कक्षा की पढ़ाई समझ में आती है, जबकि उन्नीस फीसदी बच्चे कभी-कभी ही कक्षा में बताई गई बातों को ठीक से समझ पाते हैं।
दिल्ली में राहुल गांधी और सीएम हेमंत से मिली झारखंड प्रदेश कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के नव मनोनीत अध्यक्ष राजेश ठाकुर समेत चार अन्य कार्यकारी अध्यक्ष ने नई दिल्ली में राहुल गांधी और झारखंड सीएम हेमंत सोरेन से मुलाकात की। राहुल गांधी के साथ मुलाकात में झारखंड प्रदेश प्रभारी आरपीएन सिंह भी मौजूद थे। इस मुलाकात के बाद राहुल गांधी ने बधाई देते हुए झारखंड में कांग्रेस पार्टी को मजबूत करने पर जोर दिया। वहीं सीएम हेमंत सोरेन ने बधाई और शुभकामनाएं देते हुए सबके सहयोग से राज्य के विकास का भरोसा दिया। झारखंड में 26 विद्यार्थी पर एक शिक्षक। प्राथमिक से लेकर प्लस टू उच्च विद्यालय तक राष्ट्रीय औसत की तुलना में झारखंड में प्रति शिक्षक छात्र का अनुपात अधिक है। बता दें, राज्य में बढ़ती कक्षा के साथ प्रति शिक्षक विद्यार्थी की संख्या बढ़ती चली जाती है। झारखंड में कक्षा एक से पाँच तक के विद्यार्थियों के लिए तीस विद्यार्थी पर एक शिक्षक उपलब्ध हैं। वहीं कक्षा छः से आठ तक में बाईस विद्यार्थी पर एक, वहीं कक्षा नौ एवं दस में तैंतीस विद्यार्थी पर एक और ग्यारहवीं व बारहवीं की पढ़ाई के लिए चौवन विद्यार्थी पर एक शिक्षक उपलब्ध हैं। बता दें, राष्ट्रीय स्तर पर प्राथमिक कक्षा में छब्बीस विद्यार्थी पर एक शिक्षक और छठा से आठवीं कक्षा, नौवीं, दसवीं में अठारह कक्षा, ग्यारहवीं और बारहवीं में छब्बीस विद्यार्थी पर एक शिक्षक उपलब्ध हैं। नियोजन नीति को लेकर सीएम हेमंत को भानु ने लिखा पत्र। भवनाथपुर के भाजपा विधायक भानु प्रताप शाही ने नई नियोजन नीति को लेकर राज्य सरकार के मंशा पर सवाल उठाया है। साथ ही कहा गया है कि राजनीतिक में सत्ता पक्ष द्वारा विपक्ष को कमजोर करने के लिए रणनीति पर काम होता है, यह स्वाभाविक भी है, लेकिन राज्य सरकार भाजपा बहुल इलाके के किसान और नौजवानों को परेशान करने की नीयत से काम कर रही है, जो आने वाले कल के लिए बेहतर नहीं है। इसलिए सीएम हेमंत सोरेन को इस पर विचार करना चाहिए। इसको लेकर विधायक श्री शाही ने श्री सोरेन को पत्र लिखा है। झारखंड की आदिवासी महिला किसान अब तकनीकी आधारित खेती करेगी। Jharkhand state livelihood promotion society ने राज्य की आदिवासी महिला किसानों को तकनीकी आधारित खेती से जोड़ने की पहल की है। इस कड़ी में गुरुवार को जेएसएलपीएस और डिजिटल ग्रीन के बीच एटलस परियोजना के क्रियान्वयन के लिए एमओयू किया गया है। बता दें, जेएसएलपीएस की सीईओ और डिजिटल ग्रीन के प्रमुख कृष्णा पलासानी ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। आरएसएस के आह्वान पर उनतीस को एक करोड़ लोग करेंगे प्राकृतिक वंदना। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पर्यावरण संरक्षण गतिविधि और हिंदू आध्यात्मिक एवं सेवा फाउंडेशन की ओर से उनतीस अगस्त को प्रकृति वंदना कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। बता दें, लोगों में पर्यावरण, जल, पेड़ पौधे, भूमि व जंगल के प्रति संरक्षण का भाव जगाने के लिए आयोजित इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए निबंधन जारी है। इस दिन देश विदेश के एक करोड़ से अधिक लोग स्वजनों के साथ घर में प्रकृति वंदना करेंगे।
झारखंड में इकतीस नए केस मिले हैं, जो रांची से इक्कीस, पूर्वी सिंहभूम से एक, धनबाद से दो, पश्चिमी सिंहभूम से एक, देवघर से एक, खूंटी से दो, गोड्डा से दो, दुमका से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ उनचालीस है। भारत में चौवालीस हज़ार पाँच सौ तैंतालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख अड़तीस हज़ार सात सौ पाँच है। सीएम आवास घेरने निकली महिला रसोइया को पुलिस ने रोका। सरकारी स्कूलों में मध्याह्न भोजन बनाने वाली रसोइया स्थायीकरण और मानदेय बढ़ाने की मांग को लेकर मोराबादी से मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने के लिए निकली। इसमें बड़ी संख्या में रसोइया एवं संयोजिका शामिल हैं। हालांकि पुलिस ने उन्हें मोराबादी मैदान में ही आगे बढ़ने से रोक लिया। बता दें, महिला रसोइया अपनी पंद्रह सूत्री मांगों को लेकर नारेबाजी कर रही है। एक्सआईएसएस रांची के साठवें दीक्षांत समारोह। जेवियर समाज सेवा संस्थान रांची का साठवां दीक्षांत समारोह शुक्रवार को आयोजित हो रहा है। बता दें, कोरोना संक्रमण के कारण इस साल का दीक्षांत समारोह हाइब्रिड मॉडल पर किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में कुछ छात्र संस्थान में आयोजित कार्यक्रम में सम्मानित किए जाएंगे, तो देश के अन्य शहरों में बैठे छात्र वर्चुअल माध्यम से इस कार्यक्रम का हिस्सा बनने और डिप्लोमा प्राप्त करेंगे। बता दें, father Michael van den Bogart S J memorial auditorium में आयोजित इस कार्यक्रम में टाटा मोटर्स जमशेदपुर के प्लांट हेड विशाल बादशाह मुख्य अतिथि के तौर पर उपस्थित होंगे। श्री बादशाह शैक्षणिक वर्ष 2019-21 बैच के विद्यार्थियों के बीच डिप्लोमा, मेडल एवं छात्रवृत्ति बांटेंगे। रूपा तिर्की मामला। Jharkhand High court ने साहिबगंज की महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की आत्महत्या मामले की सीबीआई जांच को लेकर दायर याचिका पर गुरुवार को सुनवाई शुरू की है। बता दें, रूपा के पिता ने महाधिवक्ता और अपर महाधिवक्ता के खिलाफ अवमानना चलाने की मांग को लेकर याचिका दायर की है। जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की कोर्ट ने प्रार्थी के आग्रह पर सुनवाई के लिए 31 अगस्त की तिथि निर्धारित की है। कोडरमा थर्मल पावर प्लांट में अस्थायी लिफ्ट गिरी, चार की मौत। झारखंड के कोडरमा में थर्मल पावर प्लांट में एक बड़ा हादसा हो गया है। बता दें, यहाँ चिमनी के निर्माण के दौरान अस्थायी लिफ्ट के गिरने से चार लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है। बता दें, कोडरमा जिले के जयनगर प्रखंड अंतर्गत बांझेडीह स्थित हजार मेगावाट विद्युत उत्पादन क्षमता के plant Koderma thermal power station में गुरुवार को लिफ्ट टूटने से यह हादसा हुआ है। रांची में हॉकी स्टेडियम का होगा व्यवसायीकरण। रेलवे का एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम, जहां से अंतर्राष्ट्रीय स्तर की महिला हॉकी खिलाड़ी निकल रही है, जहां खिलाड़ी मैच का प्रैक्टिस कर रहे हैं, अब उसी मैदान को भारत सरकार कमर्शियल हब में तब्दील करने की मंशा जाहिर की है। बता दें, पूरे देश में पंद्रह स्टेडियम और स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स को चिन्हित किया गया है, जिसमें रांची हटिया का एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम को भी शामिल किया गया है। सवाल अब यह उठता है कि इसी मैदान से खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय मैच की तैयारी करती हैं, नए खिलाड़ी उभर रहे हैं, वही मैदान रेलवे नियंत्रण क्षेत्र से बाहर हो जाएगा।
चतरा के अम्रपाली कोल परियोजना में सीबीआई का छापा। चतरा के अम्रपाली कोल परियोजना से कोयला की हेराफेरी मामले में सीबीआई ने जांच की प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें, गुरुवार को सीबीआई की टीम परियोजना कार्यालय पहुंची और कोयला चोरी के मामले की जानकारी खंगालने लगी। टीम में चार से पाँच सदस्य शामिल थे। सीबीआई की टीम परियोजना कार्यालय पहुंचते ही जांच की प्रक्रिया में जुट गई है। पीडीएस चावल कालाबाजारी में चार गिरफ्तार। पीडीएस चावल की कालाबाजारी करते हुए खोरी महुआ के एसडीएम धर्मेंद्र प्रसाद सिंह ने गुरुवार को चार लोगों को गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार लोगों में अंजीब अंसारी, विपिन कुमार, वकील यादव और जीतू यादव शामिल हैं। मौके पर करीब 860 बोरी चावल को मौके पर जब्त किया गया। साथ ही इस बाबत एसडीएम ने बताया कि पीडीएस के चावल को कालाबाजारी में खपाना बड़ा अपराध है। इस तरह के कार्य करने वाले लोगों पर सख्ती जारी रहेगी। धन्यवाद।